भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो 3 घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आज शाम की सच्ची खबरों में आप सभी का स्वागत है। अनामिका सिंह जी जो सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में, उन्होंने अभी अभी 20 अक्टूबर को एक ये सरकारी आदेश समस्त अपर मुख्य सचिवों को, प्रमुख सचिवों को और सचिव को उत्तर प्रदेश शासन में भेजा है, साथ ही बाल विकास एवं पुष्टाहार अनुभाग को भी। तो आइए इस लेटर को हम सब गंभीरता से देखते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि इस लेटर में आखिर क्या कहा गया है। लिखा है, आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र बनाने के संबंध में महोदय। तो आइए देखते हैं और शुरू करते हैं। तो यहां पर सभी भाई बहन वीडियो को लाइक भी कर देना और जो बहनें और भाई अपने चैनल से ना जुड़े हों वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपनी बेल को ऑल पर दबा लें और अपनी चैनल से भी जुड़ जाएं ताकि हर रोज आने वाली सच्ची खबरें आपके पास आसानी से पहुंच जाएं। तो बात करते हैं उपर्युक्त विषय के संबंध में। मुझे यह कहना है कि यहां पर माननीय जनप्रतिनिधि एवं अधिकारीगण के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किए जाने के लिए इस विभाग के पत्र संख्या दी गई है 6 जनवरी 2022 तथा आप देख सकते हैं 10/5/2022 द्वारा निर्देश निर्गत किए गए थे। साथ ही दूसरे पॉइंट में उन्होंने लिखा है, माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में 16/9/2022 को पोषण माह की राज्य स्तरीय आयोजन लोक भवन के ऑडिटोरियम में किया गया था, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा माननीय जनप्रतिनिधियों, अधिकारीगणों, शैक्षिक संस्थानों, औद्योगिक संस्थानों आदि के माध्यम से अधिक से अधिक संख्या में आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के केंद्र का सर्वांगीण विकास करते हुए एक आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किए जाने की अपेक्षा की गई। इसके अतिरिक्त प्रदेश के विभिन्न जनपदों में महामहिम राज्यपाल महोदय की प्रेरणा से उच्च शैक्षिक संस्थानों के माध्यम से आंगनबाड़ी केंद्रों को 24 प्रकार की शाला पूर्व शिक्षा से संबंधित सामग्रियों की जो किट है वो उपलब्ध कराए जाने का संदर्भ देते हुए अन्य जनपदों का भी इस दिशा में सकारात्मक कार्रवाई किए जाने का निर्देश प्रदान किया गया है। साथ ही तीसरे पॉइंट में उन्होंने लिखा है कि उक्त के दृष्टिगत शासन के पत्र दिनांक जो कि 6/1/2022 और 10/5/2022 जिसके द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के क्रम में कुपोषण की अधिकता वाले आंगनबाड़ी केंद्रों को चिन्हित करके जनपदों में माननीय जनप्रतिनिधि और अधिकारीगण के अतिरिक्त उच्च शैक्षिक संस्थानों, औद्योगिक संस्थानों, अन्य संस्थान जैसे कि जिलाधिकारी की अनुमति से और मंडल स्तरीय अधिकारी व अन्य अधिकारियों के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। तो गोद कौन लेगा? आपके वो नेता लोग लेंगे, जैसे कि जनप्रतिनिधि, जैसे ग्राम प्रधान हो गए, जिला पंचायत वाले हो गए, विधायक हो गए, इस टाइप से। और बाकी अधिकारी लोग हैं वो भी जो है गोद लेंगे आंगनबाड़ी केंद्रों को। आगे देखो इन्होंने क्या लिखा, लिखा है कि इन आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के निम्न मानकों पर आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र जो है विकसित किए जाएंगे। तो आइए इस ओर भी हम लोग क्या करते हैं, ध्यान आकर्षित करते हैं। सबसे पहले इन्होंने लिखा है योजना का उद्देश्य। तो योजना के उद्देश्य में देखो इन्होंने क्या लिखा कि आंगनबाड़ी केंद्रों को कुपोषण मुक्त करना योजना का उद्देश्य है। दूसरा लिखा आंगनबाड़ी केंद्रों में पंजीकृत 3 से 6 वर्ष के जो बच्चे हैं इनके लिए अनौपचारिक शिक्षा ICDS के स्तर में सुधार करना है। और तीसरा पॉइंट लिखा कि आंगनबाड़ी केंद्रों में आधारभूत सुविधाओं का सुदृढ़ीकरण करना है। तो ये योजना का मेन क्या है, उद्देश्य है। साथ ही आंगनबाड़ी केंद्र को गोद लेने की जो प्रक्रिया है उसको भी समझ लीजिए। तो प्रक्रिया में क्या है और कैसे, उसको सुनिए। जनपद में गोद लिए जाने वाले आंगनबाड़ी केंद्रों की जो सूची है वो जिला कार्यक्रम अधिकारी अथवा बाल विकास परियोजना अधिकारी के द्वारा संबंधित गोद लेने वाली संस्थान या संस्था उसको उपलब्ध कराई जाएगी तथा उनसे विचार विमर्श करके उनकी स्वेच्छा से गोद लिए जाने वाले आंगनबाड़ी केंद्रों का चिन्हित वगैरह उनको फिर किया जाएगा। साथ ही लिखा तत्पश्चात अधिकारियों के द्वारा गोद लिए जाने वाले शेष आंगनबाड़ी केंद्र आवंटित किए जाएंगे। साथ ही प्रत्येक शैक्षिक संस्थान या संस्था द्वारा कम से कम 3 आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लिया जाना है। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं और आपको बताते हैं और इसमें क्या कहा गया। आगे उन्होंने लिखा कि जनपद स्तर पर अपेक्षित कार्रवाई, तो उसके बारे में भी देख लो कि जिले के स्तर से क्या क्या कार्रवाइयां होनी है। लिखा है आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र बनाने से संबंधित उक्त गतिविधियों और अनुश्रवण के मानकों के आधार पर शैक्षिक संस्थान या संस्था को विभागीय योजनाओं संबंधी सुलभ सामग्री उपलब्ध कराने के लिए अभिमुखीकरण किया जाएगा। साथ ही गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्र के भ्रमण के समय संबंधित बाल विकास परियोजना अधिकारी, सुपरवाइजर, आंगनबाड़ी, आशा, एएनएम, अध्यापक, पंचायत सचिव वाले और ग्राम प्रधान आदि सब उपस्थित रहेंगे। ठीक, तो इतने लोग वहां पर मौजूद रहेंगे। और देखो आंगनबाड़ी केंद्र को आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित करने के लिए VHSND के अन्य जो है यहां पर अनटाइड जो है फंड लिखा गया VHSNC, ठीक, उसके अनटाइल वगैरह फंड कायाकल्प तथा GPDP का प्रयोग करते हुए आधारभूत संरचना संसाधन उपलब्ध कराए जा सकते हैं।
इसके अतिरिक्त अन्य स्रोत जैसे कि CSR या मिनरल फंड व अन्य से भी आंगनबाड़ी केंद्र को विकसित किया जा सकता है। साथ ही लिखा गया है, बाल विकास सेवा पुष्टाहार विभाग एवं अन्य विभागों की संचालित योजनाओं के कन्वर्जेंस से समेकित प्रयास करते हुए आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र विकसित किए जाएंगे। इसके लिए कोई अतिरिक्त बजट का प्रावधान नहीं है। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं और बताते हैं, अनुश्रवण एवं पर्यवेक्षणीय दायित्व, यानी शैक्षिक संस्थान या संस्था द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों पर प्रदान की जा रही सामग्री या कार्यों का विवरण जिला कार्यक्रम अधिकारी या जिलाधिकारी को उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही चलते हैं और आगे बताते हैं। आगे इन्होंने लिखा कि शैक्षिक संस्थान या संस्था के नामित या अधिकृत प्रतिनिधियों को गोद लिए जाने वाले आंगनबाड़ी केंद्रों का पर्यवेक्षणीय दायित्व होगा। साथ ही जिलाधिकारी या जिलाध्यक्ष या पोषण समिति की अध्यक्षता में प्रत्येक महीना आहूत जिला पोषण समिति की बैठक में जनपद के समस्त गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्रों की समीक्षा भी की जाएगी। साथ ही जिला कार्यक्रम अधिकारी के द्वारा निर्धारित प्रारूप पर प्रत्येक महीना गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्र की पर्यवेक्षण आख्या संकलित करके समीक्षा के लिए जिला पोषण समिति की बैठक में उसको प्रस्तुत भी किया जाएगा। प्राप्त पर्यवेक्षण आख्या के आधार पर अध्यक्ष, जिला पोषण समिति, जिला अधिकारी इनके द्वारा संबंधित विभागों के समन्वित प्रयास से आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र विकसित कराया जाएगा। साथ ही लिखा गया कि गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्र की प्रगति की रिपोर्ट जिला कार्यक्रम अधिकारी के द्वारा प्रति माह शासन एवं निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार को प्रेषित की जाएगी। साथ ही लिखा गया कि आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र बनाने की समयावधि, तो इसके लिए है कि आंगनबाड़ी में जो है गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्र को आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित करने के लिए निर्धारित समयावधि 6 महीने की होगी। साथ ही साथ अगला है आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र की घोषणा। इसके बारे में है, गोद लिए गए आंगनबाड़ी केंद्रों को निर्धारित अवधि में उक्त मानकों की पूर्ति होने पर जिला पोषण समिति के द्वारा आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र घोषित किया जाएगा एवं जो है यहाँ पर तद्विषयक वगैरह जो प्रमाण पत्र है वो भी प्रदान किया जाएगा। अतः अनुरोध है कि उच्च शैक्षिक संस्थानों, औद्योगिक संस्थानों तथा अन्य संस्थाओं जिलाधिकारी की अनुमति से वहां पर आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेकर के आदर्श आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किए जाने के लिए अपने अधीनस्थ अधिकारियों को निर्देशित करने का कष्ट करें। अनामिका सिंह, सचिव, उत्तर प्रदेश शासन से। तो आपने देखा एक बहुत ही जरूरी सा संपूर्ण जानकारी भरा एक लेटर विभाग से जो आंगनबाड़ी केंद्रों को गोद लेने के मामले में हर जानकारी यहां पर जो है दर्शाता है। अब फिलहाल के लिए आप सब भाई बहनों को हम अगले शाम के वीडियो में वो भी फटाफट वाली जो खबरें हैं पूरे दिन भर की उसमें दोस्तों मिलते हैं।